यूपी की सहारनपुर पुलिस ने भारत निर्वाचन आयोग की साइट हैक कर फर्जी वोटर आईडी कार्ड बनाने के मामले में नुक्कड़ थाना क्षेत्र निवासी विपुल सैनी को गिरफ्तार किया है, जिसने जस्ट प्रिंट कार्ड के नाम से फर्जी वेबसाइट बनाकर दस हजार वोटर आईडी कार्ड बनाए थे। पूछताछ में सामने आया कि विपुल पाँच लोगों के साथ मिलकर पूरे काम को अंजाम दे रहा था। इन पाँच लोगों में बारां जिले के छबड़ा कस्बा स्थित बापचा थाना क्षेत्र के रूपारेल निवासी दीपक का नाम भी शामिल है। विपुल फर्जी वेबसाइट से गोरखधंधा चलाने के लिए दीपक के अकाउंट को यूज में लेता था। यूपी पुलिस ने दीपक के खिलाफ भी मामला दर्ज किया है। दीपक के खिलाफ मामला दर्ज होने के बाद यूपी पुलिस ने बारां पुलिस से संपर्क किया, जिसके बाद बारां पुलिस ने दीपक को हिरासत में ले लिया। देर रात यूपी पुलिस आरोपी को गिरफ्तार करने बारां पहुंची। दीपक छबड़ा में ई मित्र संचालित करता है। उसने टेक्निकल मेहता के नाम से यूट्यूब पर एक चैनल बना रखा है, जिस पर वो विज्ञापन बनाकर चलाता है। विपुल ने तीन चार बार दीपक के यूट्यूब चैनल पर विज्ञापन चलवाए थे, जिसके बाद दोनों में जान पहचान बढ़ गई थी। इसके बाद विपुल ने 50 प्रतिशत का लालच देकर दीपक को अपने साथ शामिल किया। विपुल ने फर्जी वेबसाइट के लिए दीपक के अकाउंट का सहारा लिया। दीपक का ननिहाल व ससुराल एमपी में है। दीपक ने कुंभराज जिला गुना की एसबीआई बैंक में अपना अकाउंट खुला रखा है। पुलिस पूछताछ में सामने आया कि आरोपी विपुल फर्जी वेबसाइट से गोरखधंधा चलाने के लिए दीपक के अकाउंट को यूज में लेता था। इसके बदले दीपक 50 प्रतिशत हिस्सा लेता था, 50 प्रतिशत विपुल को देता था। पुलिस अब दीपक के अकाउंट की छानबीन करने में जुटी है। दीपक बारहवीं तक पढ़ा हुआ है। कुछ समय पहले तक वो बापचा थाना क्षेत्र के रूपारेल गांव में ई मित्र चलाता। जुलाई के शुरुआत में छबड़ा में ई मित्र शुरू किया है। उसने कुछ महीने पहले ही नई कार भी खरीदी थी। यूपी व बारां पुलिस पूरे मामले की पड़ताल में जुटी हुई है।